हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं बनाने वाली हूं hare chane ki sabji और ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप लोगों ने hare chane ki sabji ट्राई नहीं किया है तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये सब्ज़ी। हम इसे थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाएंगे, इसकी हम छोटी-छोटी सी बड़ियाँ बनाएंगे और फिर हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे। तो चलिए हम देखते हैं हमें बनाना कैसे है। चने की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए एक कटोरी चना। एक कटोरी से थोड़ा सा कम ही है क्वांटिटी, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जितना बनाना है उस हिसाब से आप चना लें। और अब हम इसे ग्राइंड करेंगे, तो इसके लिए हमें लेना है ग्राइंडिंग जार और अब हम इसमें चने को डाल देंगे। चने को छीलने में थोड़ा सा मेहनत लगता है, लेकिन आजकल मार्केट में छिले हुए चने भी मिलते हैं, तो आपको जो आसान लगे वो आप ख़रीद सकते हैं मार्केट से। और इस टाइम पे बहुत चने आ रहे हैं मार्केट में, तो आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, चने बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। और चने डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ धनिया की पत्ती, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे अदरक का टुकड़ा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ डाली हूँ और दो हरी मिर्च। और अब हम इसका ढक्कन बंद करके और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, हम इसे सूखा ही ग्राइंड करेंगे। और ये देखिए चना हमारा पीस गया है। हमें इसे थोड़ा सा दरदरा ही रखना है, बारीक इसका हम पेस्ट नहीं बनाएंगे। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं ये थोड़ा सा दरदरा है। तो चलिए अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। चने को बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच बेसन डाल रही हूँ। बेसन डालने से हमारे चने में बाइंडिंग मिल जाएगा, तो आपको बनाने में आसानी होगी। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले। तो मसाले में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और साथ ही साथ हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे नमक। नमक हमें इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम इस बाद में ग्रेवी में भी नमक ऐड करेंगे। और नमक डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। इसे मिक्स करते टाइम पे भी हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे बहुत ही आसानी से बिना पानी के भी मिक्स कर सकते हैं, क्योंकि चना पीसने के बाद थोड़ा सा गीला हो जाता है और साथ ही साथ हम इसमें नमक भी डाले हैं, तो इसकी वजह से थोड़ा सा पानी रिलीज़ होता है। तो आपको बेसन मिक्स करने के लिए पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए अच्छे से हमारा चना और बेसन मिक्स हो गया है। और इस तरह से हमें इसकी छोटी-छोटी सी बड़ियाँ बनानी है। तो चलिए मैं आप लोग को आगे बताती हूँ कैसे बनाना हमें। मैं यहाँ पे ली हूँ एक जाली। अगर आपके पास स्टीमर हो तो आप उसमें भी स्टीम कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे इस तरह से जाली में आपको स्टीम करके दिखा रही हूँ। जाली के ऊपर हमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है और अच्छे से इसे फैला लेना है ताकि जब हमें इस पे बढ़िया बनाए तो वो चिपके ना। ऑयल लगाने के बाद अब हम इस पे छोटी-छोटी सी बड़ियाँ बनाएंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से थोड़े छोटे या बड़े कर सकते हैं। वैसे हमें बहुत ज़्यादा बड़े नहीं बनाने हैं बड़ियाँ, क्योंकि जब हम इसे ग्रेवी में डालेंगे और हम इसे स्टीम करेंगे तो इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा होगा, इसलिए आप साइज़ आप अपने हिसाब से बनाएं। और इस तरह से एक एक करके हमें इस पर सारी बड़ियाँ बना लेनी है।
सारी बढ़िया बन गई हैं तो चलिए अब हम इसे स्टीम कर लेते हैं। तो इसे स्टीम करने के लिए मैं यहाँ पे एक कढ़ाई में पानी पहले से ही रख दी थी गर्म होने के लिए और पानी में अब हम एक स्टैंड रख देंगे। इस तरह से हमें एक स्टैंड रख देना है। अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो कोई भी प्लेट या कटोरी रख दें और इसके ऊपर से हम इस तरह से जाली को रख देंगे। और इसे रखने के बाद अब हम इसे ढक के 10 से 12 मिनट के लिए पकने देंगे। बीच में आप चाहें तो इसे चेक कर सकते हैं। और जब तक बढ़िया स्टीम हो रही है तब तक हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो ग्रेवी के लिए मैं यहाँ पे टमाटर का पेस्ट बना रही हूँ। मैं यहाँ पे ली हूँ दो बड़े साइज़ का टमाटर और साथ ही साथ अदरक और लहसुन। और इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्च और अब हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए हमारा टमाटर का पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम बड़ी को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए बढ़िया अच्छे से स्टीम हो गई है। आप लोग देख सकते हैं साइज़ भी बड़ा हो गया है। और ये बीच बीच से इसमें दरारें आने लगी हैं, ये फटने लगे हैं। और ये मैं टूथपिक डाल के देखी हूँ तो ये भी देखिए बिल्कुल क्लीन आया है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। और यहाँ पे मैं पैन में रखी हूँ तेल गर्म होने के लिए। हम इसमें बड़ियों को फ्राई करने वाले हैं। बड़ी को फ्राई करना बिल्कुल ऑप्शनल है। आप बिना फ्राई किए भी इसे ग्रेवी में डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे हल्का सा फ्राई करके फिर ग्रेवी में डालेंगे तो सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इसलिए मैं इसे हल्का सा फ्राई कर ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे, हमें इसका बहुत ज़्यादा कलर नहीं चेंज करना है। बस हम हल्का सा ही इसे फ्राई करेंगे। जैसे ही इनका थोड़ा सा कलर चेंज होने लगेगा, बस हम इसे निकाल लेंगे। और ये वाकई में सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से। और ये देखिए बढ़िया हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं, बहुत ज़्यादा हम इसका कलर नहीं चेंज करेंगे। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसे निकालने के बाद बाकी बची हुई बड़ियाँ भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए दूसरा बैच भी हमारा फ्राई हो गया है, तो चलिए अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। और इसे निकालने के बाद अब हम बनाएँगे ग्रेवी। तो ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हम तेल कम कर लेंगे कढ़ाई से। कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा तेल था मैं उसे निकाल ली हूँ और अब हम बचे हुए तेल में डालेंगे यहाँ पे खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जीरा, तेज पत्ता, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक सूखी लाल मिर्च जिसे मैं दो टुकड़े में तोड़ के डाली हूँ। और अब हम इन्हें भून लेंगे। जैसे ही खड़े मसाले भून जाएँगे उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। मैं यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का प्याज इस्तेमाल करी हूँ, तो प्याज की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। आप चाहें तो प्याज को पीस करके भी डाल सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा ग्रेवी बनानी हो तो प्याज की मात्रा थोड़ा सा बढ़ा दें। और अब हम प्याज को अच्छे से भून लेंगे। और ये देखिए प्याज हमारा अच्छे से भून गया है। तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर जो कि हम पहले से पीस करके रखे हैं।
मैं यहाँ पे टमाटर के साथ ही अदरक लहसुन पीस ली हूँ तो हमें इसमें अलग से पेस्ट डालने की ज़रूरत नहीं है। और अब हम इसे भी अच्छे से भून लेंगे। टमाटर को भूनते हुए लगभग एक से दो मिनट हो गए हैं तो चलिए अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं और बाकी हम मसाले के साथ ही टमाटर को भून लेंगे। तो चलिए अब हम मसाले डाल लेते हैं। तो मसाले में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और मैं यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्च नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं पहले ही हरी मिर्च का इस्तेमाल करी हूँ। तो अगर आपको लाल मिर्च पाउडर डालना हो तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ जिससे सब्ज़ी में कलर अच्छा है, बाकी तीखी वाली लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करी हूँ मैं। और सारे मसाले डालने के बाद ही मैं यहाँ पे नमक भी साथ में ही डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पानी, जिस जार में हम टमाटर को ग्राइंड किए थे उसे धो करके थोड़ा सा पानी डाली हूँ ताकि मसाले अच्छे से भून जाएँ। आप चाहें तो मसाले को एक कटोरी में ले लें और उसे घोल करके भी डाल सकते हैं, या फिर इस तरह से अगर आप सूखे मसाले डाल रहे हो तो साथ में थोड़ा सा पानी डाल दें, इससे मसाले अच्छे से भून जाते हैं। और मसाले को मिक्स करने के बाद मैं इसे ढक दी हूँ और गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और इसे भूनने देंगे। अगर आप ढक के मसाले भूनते हैं तो इससे मसाले जल्दी भी भून जाते हैं और मसाले का टेस्ट भी अच्छा आता है।
हमें मसाले को बीच बीच में चलाते रहना है ताकि हमारा मसाला जले ना। बिल्कुल भी इसे ढक के छोड़ नहीं देना है, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। और एक बार इसे चलाने के बाद मैं वापस से ढक दी हूँ। और ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से भून गए हैं, तेल भी रिलीज़ होने लगा है। तो चलिए अब हम इसमें पानी डाल देते हैं। पानी आप अपने हिसाब से इसमें थोड़े कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे हम इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा ही रखेंगे क्योंकि हम इसमें जब बड़ियाँ डालेंगे तो बड़ियाँ पानी को सोख लेती हैं, इसलिए पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालें। ग्रेवी में पानी डालने के बाद हम इसे ढक देंगे ताकि जल्दी से बॉयल आ जाए। और ये देखिए ग्रेवी में बॉयल आना शुरू हो गया है। तो चलिए अब हम इसमें बड़ियाँ डाल देते हैं जो कि हम फ्राई करके रखे हैं। और सारी बड़ियाँ डालने के बाद अब हम थोड़ा सा इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। और फिर से अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से हम इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि बड़ी में भी थोड़ा सा ग्रेवी का अच्छा सा टेस्ट आ जाए। और ये देखिए, फिर से इसे पकते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो गए हैं और सब्ज़ी जो हमारी बन के तैयार हो गई है, आप लोग देख सकते हैं। अभी आप लोग को लग रहा होगा कि ग्रेवी थोड़ी सी पतली है, लेकिन थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी। और लास्ट में हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और अब हम कर देंगे गैस को बंद। गैस को बंद करने के बाद आप इसे दो से तीन मिनट के लिए थोड़ा सा ठंडा होने दें, उसके बाद इसे सर्व करें ताकि ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए।
सब्ज़ी को रखे एक से दो मिनट हो गए हैं और ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। तो चलिए अब हम इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं। आप इसे गर्मा गर्म पराठे, रोटी या फिर चावल के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और अगर आप लोग को recipe अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।